ग्राम पंचायत खरगोन में विकास्यात्रा का आगमन हुआ, विकास्यात्रा के दोरान पधारे हुए जन प्रतिनिदियों के द्वारा ग्राम में भ्रमन किया गया और आम जनता के समस्याएं सुनी, साथ ही मंचा सिन होकर मासरश्वती का पूजन अर्चन कर ग्राम पंचायत प्रांगन में पांच पोधों का रोपन किया गया। एवं हिद्ग्राही मुलक स्विक्रती पत्र हिद्ग्राहियों को दिये गए ग्राम के सरपंच प्रकाश वासकले की मंच से खुब तारिफ की गई। होके राई आज ग्राम पंचाथ इस खरगोन में जब हम आए इस यात्रा में बहुत अच्छा भी लगा और इस ग्राम पंचाथ में आते ही कुछ अच्छा नभव भी हुआ। कि आपके भीच के हमारे जो सरपंच हैं भाई प्रकाश उन्होंने आते ही एक दो उपलब्दिया हमारे बीच में करी। वह एक हमारे लिए उधारन भी है इसलिए उधारन है कि एक ऐसा जीन शीन भवन जिसको आपने देखा है हमने तो बहुत पहले देखा था हम तो उम्मीदिभी करते थे कि यहाँ पर इसी ग्राम पंचाथ का भवन में हम कभी आकर खड़े भी रहेंगे यह भवन कैसा था य कोश्राव जो यह फोटेल पूटेल नहीं कि तुन करारी हो जो कुण सर्पन तुन दो रहे हैं परकाश को आलो काम करें दी चलो इसी के साथ मैं यह काऊंगा कि एक यूज योग पे पड़ा लिखा वेकती जब हमारे गाउं की कमांड सबालता है तो गाओं का विकास स्वथा ही होने लग जाता है और इस करी में खरगोन में भूस सारे ऐसे काम जो हमें शासन की दिर्वेश अनुशार जो जो दियम बने हैं भाई प्रकास जी के और आपके गाओं में एक और खुश खबरी ये भी है कि हमारे बीच में अश्रोप भाई जन्पक के उपाजेश भी है जो शिक्सा समयते के अजिस भी है ये बच्चों की पढ़ाई होस्टल छात्रवास और भी जो सरकार के माजम से चले वाली जोजना है ग्राम पंचार लिस्तर से लेकर शाशा लिस्तर पर चलती है उनके लिए आपके गाओं के जन्पक के उपाजेश अशोप भगेटी आपके गाओं को बड़ा मुझे इस बात का भी पर हो था कि आपके जन्पक अद्रश्वी जालम सिंजी रहे हम लोग ग्राम पंचार के मा महिलाओं को टोटल बावीस लाग रुपे का समू की महिलाएं को बावीस लाग रुपे सभी को छे लाग जो समू था किसी को बाश लाग की जो हमारे माने मुखमंत्री शिवरा सिंग चोहां जी शिवरा सिंग चोहां जी को सब जानते हैं ना क्यों शिवरा सिंग चोहां ज चले सब जानते हैं ना हमारे देश के हमारे फदेश हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल S24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना पुलें